हेलो, हाय, नमस्ते। Love Infinite चैनल में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? बहुत अच्छे होंगे। तो फटाफट से शुरू करते हैं TAROT रीडिंग की दिसंबर यानी कि 2021 का लास्ट मंथ का FIRST WEEK किस तरह का आपके जा, साथ जाने वाला है। आपके लव RELATIONSHIP के थ्रू अगर हम देखेंगे तो वो कैसा जाने वाला है और career वाइज किस तरह से जाने वाला है। FIRST WEEK आपके साथ आपके इमोशंस क्या वाकई साथ देने वाले हैं आपके कि नहीं, आपका चंद्रमा क्या कहता है, आपके इमोशंस क्या कहते हैं। तो इसीलिए आज तीनों ही स्टोन्स वाइट है। यहाँ पर ये वाइट सेलेनाइन है, या तो आप इसे चुन लीजिए, ये भी वाइट का ही फॉर्म है, ये वाइट हकीक है, इसे चुन लीजिए, या फिर ये this is also a white selenite, but ये रफ फॉर्म में है, रॉ फॉर्म में है, आप या फिर इसे चुन लीजिए, ठीक है। तो इन तीनों में से तीनों ही वाइट है, बट कौन सा इस टाइम अभी आपको अट्रैक्ट कर रहा है, इन तीनों में से किसी एक को चुने और ये जानते हैं कि आपकी लाइफ में आपके इमोशंस career वाइज या इमोशंस वाइज या RELATIONSHIP वाइज, career वाइज किस तरह से जाने वाले हैं, ये चीज़ हम देख लेते हैं, ठीक है। लेट्स सी, एक थोड़ा सा मेडिटेशन करें और इन तीनों में से किसी एक को चुनें। नंबर वन इसे दे देते हैं, नंबर टू इसे दे देते हैं, नंबर थ्री इसे दे देते हैं। ओके, चलिए शुरू करते हैं। हेलो एंड वेलकम अगेन। आपने इस वाइट स्टोन को चुना है। ये वाइट स्टोन आपके जीवन में जिस तरह से ये चमक रहा है, क्या वाकई आपके जीवन में एक शांत सफ़ेद लाइट, प्योर लाइट लेकर आएगा कि नहीं? लेट्स सी। क्लासिक कार्ड्स हैं इसके लिए और देख लेते हैं आपके लिए क्या नया जीवन मिलने वाला है आपको, क्या चीज़ आपको बॉदर कर रही है, क्या चीज़ आपको रिलीज़ करनी है, इस तरह की चीज़ हम देख लेते हैं। एंजल्स प्लीज़ हेल्प करें जो भी देख रहे हैं। अभी दिसंबर का FIRST WEEK इनके लिए क्या ऐसा जाने वाला है, दिसंबर FIRST WEEK आपका किस तरह का जाने वाला है ये देख लेते हैं। हम्म, FIRST WEEK में knight of swords, page of cups. बहुत कुछ आप करना चाह रहे हैं, बहुत कुछ बोलना चाह रहे हैं, कुछ अपने RELATIONSHIP के ही बारे में है, इस तरह का दिख रहा है मुझे। RELATIONSHIP में अगर आप हैं तो हो सकता है कि आप ट्विन जर्नी में हैं तो वो आपसे उम्र में छोटे हों, या फिर अगर आप अपने ही spouse से बात करना चाह रहे हैं तो एक सही क्लियर कट वे में आप कुछ बात करना चाह रहे हैं जो कि लव से ही रिलेटेड है, अपने इमोशन से ही रिलेटेड है कि मैं, अ, सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेते लेते थक गई हूँ या थक गया हूँ, अब मुझे कुछ और करना है, मेरे और भी एम्बिशंस हैं, क्या मैं उनको फॉलो नहीं करना चाहता? क्या मुझे नहीं करना चाहिए? क्या, क्या करना चाहिए? तो ये आप उनसे पूरी तरीके से डिस्कस करने वाले हैं अपने पार्टनर से या अपने ट्विन फ्लेम से, क्योंकि ट्विन फ्लेम या आपके पार्टनर ने आपको बहुत कुछ थका दिया है, जिसे कहते हैं इस जर्नी में ना, बिल्कुल पूरी तरीके से आपने कहा कि क्या है यार, बिल्कुल ही एक हाशिए पे रख दिया है, साइड कर दिया है मुझे, मुझे कुछ बताते ही नहीं क्या करना है क्या नहीं करना है। मैं जब अपने लिए कुछ सोचती हूँ कि मुझे ये करना चाहिए तो उसमें कोई ना कोई बाधा ले आते हैं कि अरे मैं हूँ ना, सब कुछ हो जाएगा, ये है वो है। इस तरह से बात को बढ़ने नहीं देते हैं। आप जो स्पिरिचुअली हाई होना चाह रहे हैं वो उसको बढ़ने नहीं देते हैं, और ना ही अगर वो ट्विन फ्लेम जर्नी में है तो ना ही वो आपसे कमिटमेंट देते हैं, लेकिन आपको कंट्रोल करने के लिए पूरी तरह से इंटरेस्टेड है। किंग ऑफ पेंटिकल्स, ना पैसा खर्च करते हैं ना करने देते हैं, कुछ ऐसा भी है। मनी माइंडेड बहुत हैं और इसी त-, इसी वजह से आपको भी ये कहते हैं कि पैसे ज़्यादा क्यों खर्च करती हो, समथिंग कुछ ऐसा है। जजमेंट कार्ड है रिलेशनशिप में, क्वीन ऑफ सॉर्ड्स, तो चैरियट, अपने ही मन की चलाने वाले, सही गलत का सही निर्णय लेने वाले हैं। आ, वो हो सकता है रेकी हीलर हों, किसी टाइप के हीलर हों, आयुर्वेदिक डॉक्टर हों, डॉक्टर हों, नर्स हों, कुछ आपका या उनका कोई ना कोई प्रोफेशन हो सकता है इस थ्री डी वर्ल्ड का इस तरह का हो, या आप दोनों ही सेम वर्ल्ड में हो, सेम प्रोफेशन में हो, समथिंग कुछ मेडिसिन से रिलेटेड हो, दवाइयाँ खरीदना बेचना ये वाला काम हो। इंट्यूटिव पावर भी उनके अंदर भी बहुत है और वो अपनी ममाज बॉय जिसे कहते हैं ना, वो वाला एनर्जी उनकी दिख रही है। बिना मम्मी को, मतलब मम्मी को उदास किए बिना वो आगे ये कोई काम नहीं करेंगे। आई एम सॉरी, मम्मी को उदास करके कोई काम नहीं किए करेंगे और मम्मी की इजाज़त के बिना कोई काम नहीं करेंगे, ये कहना था मुझे, गलत बोल दिया। जजमेंट, जजमेंट कार्ड यही शो कर रहा है कि आप ईश्वर से कह रहे हैं कि हे ईश्वर, मेरी लाइफ में, मेरी झोली में कुछ तो डालो, कभी तो डालो, कोई प्यार, कोई मोहब्बत, कभी तो मतलब कुछ हो। क्या हर समय जीवन भर काम ही करते रहना है? क्या जीवन भर मैं काम ही करती रहूँगी या रहूँगा? कुछ ऐसा दिख रहा है। तो क्या करना चाहिए एग्जैक्टली आपको? आपके पहले मैं ये सवाल ले लेती हूँ कि ये लव लाइफ में अगर आप इस तरह से डिलेमा में हैं तो क्या ये आपके लिए फ्रूटफुल रहेगा आगे? ये लव लाइफ आपके लिए फ्रूटफुल रहेगी, चाहे आप अपने ही spouse से बात कर रहे हो ये वाली, या अपने डीएम से, तो आगे फ्रूटफुल। नाइन ऑफ पेंटिकल्स, ये कार्ड तो यही शो करता है कि आगे ये फ्रूटफुल रहेगी, आप अपनी बात को अच्छी तरीके से मनवा सकते हैं। King of cups, king again, आपकी लाइफ में किंग बहुत हैं, यानी कि आपको कंट्रोल करने वाले बहुत हैं।
बहुत से लोग आपके जीवन में, आपकी लाइफ में ऐसे RELATIONSHIP में हैं जो आपको कहते हैं ये करो, ये मत करो, ऐसा क्यों कर दिया, वैसा क्यों कर दिया, ऐसे ये क्यों कह दिया, ये क्यों पहना, ये क्यों खा रही हो, यहाँ क्यों जा रही हो, किससे बात कर रही हो। ये कंट्रोलिंग पावर आपके घर में, आपके लिए, आपके RELATIONSHIP में दो या तीन पर्सन आपके साथ इस तरह से जुड़े हुए हैं शुरू से लेकर आज तक, है कि नहीं? अगर ऐसा है तो पाइल नंबर वन सही है आपके लिए कि नहीं, ये मुझे बताइएगा, ठीक है। और ये RELATIONSHIP आगे अच्छा ही चलने वाला है, कुछ गड़बड़ वाली बात नहीं दिख रही है, बट वो अपना पलड़ा भारी ही रखेंगे, जस्ट लाइक अ किंग कि अगर आपके डीएम वो हैं और आप चाहते हैं कि RELATIONSHIP अच्छा बने तो वो भी यही चाहते हैं कि RELATIONSHIP अच्छा हो, लेकिन तभी अच्छा हो सकता है जैसा मैं कहूँगा वैसे ही चलोगी तो। <laughs> ये वाली बात है। तो अब आप देखिए कि आपने वैसा ही चलना है कि नहीं। बाकी मैं आपके लिए कार्ड्स निकालती हूँ, oracle cards. Okay, oracle card में से आपके लिए क्या निकल कर आ रहा है, एंजल्स प्लीज़ बताएँ। जो भी अभी फर्स्ट पाइल को देख रहे हैं और कुछ ना कुछ ब्लेसिंग्स चाह रहे हैं उनके लिए क्या है। ओनली वन, इसको ले लेते हैं। ओह, लॉर्ड शिवा, भगवान शिव आपके लिए पूरी तरह से आशीर्वाद दे रहे हैं। पूरी तरह से हाथ देखिए कितने अच्छी तरीके से आपके लिए आशीर्वाद दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ट्रांसेंडेंस लाइफ में ज़बरदस्त चेंज है, कुछ, अ, ट्रांसफॉर्मेशन भी है जो दिखाई दे रहा है। राइज अप करें आप अपनी लाइफ को कि आपको हर कोई, अम, दबाए ना, कंट्रोल ना करे, ऐसा आपको करना होगा। ऑनर योर इनर फोर्स, अपनी इनर फोर्स को आपने आगे बढ़ाना है और सोचना है कि अब आप अपने लिए क्या कर सकती हैं। Steps are being given, dance with the universe. Universe जैसा चाह रहे हैं वैसा करते रहें। देखिए, हो सकता है कि आपने कुछ अपने लिए सोचा हो और नहीं कर पा रहे हो, तो ये ऐसा नहीं है, आप कीजिए, अपने लिए कोशिश कीजिए, भगवान आपके साथ हैं, ऐसा कह रहे हैं भगवान शिव। त्रिनेत्र इनका खुला हुआ है, चंद्रमा को इन्होंने अपनी जटाओं में धारण किया हुआ है, स्नेक आप देख रहे हैं। और अगर हो सकता है ड्रीम में भी आप भगवान शिव के या त्रिशूल के या डमरू के या भगवान शिव के स्नेक को, सांप को देखते हो, रुद्राक्ष माला देखते हो, तो भगवान शिव का आपके ऊपर असीम कृपा है। पीछे आप अष्टदल कमल देख सकते हैं जो कि शक्ति का प्रतीक है, माँ पार्वती का प्रतीक है, यानी कि एक D F and D M energy का मिलन की एनर्जी का संकेत है कि आपको वो सब कुछ मिलने वाला है। और आपके साथ ब्लेसिंग्स क्या आ रही हैं, टू कार्ड्स ले लेते हैं।
One and twenty nine, one आप ब्लेसिंग ऑफ अर्थ, जितना ज़्यादा हो सके आप अपना अर्थ से जुड़ें, नेचर से जुड़ें, ट्रीज़ के गले लगें, क्योंकि ट्रीज़ में भी आत्मा होती है और कोई ना कोई पाप कर्म के कारण वो ट्रीज़ बन जाते हैं और जड़ वस्तु बन जाते हैं, जड़ जीव बन जाते हैं, जो कि उनको कोई भी मारे काटे जलाए वो कुछ कर नहीं सकते, वो भाग नहीं सकते हैं। लेकिन हम एक इंसान बहुत ही अच्छी योनि में हम जन्म लेते हैं, लेकिन फिर भी हम अपने आप को कोसते हैं कि हम औरत क्यों बना दिया या आदमी हम ऐसा ऐसी जगह क्यों पैदा कर दिया, इतना गरीब क्यों पैदा कर दिया। भगवान को हमेशा कोसते रहते हैं, जबकि ये हम खुद डिसाइड करके आते हैं कि हमने क्या बनना है, कैसा रहना है और किस जगह जन्म लेना है। This is called प्रारब्ध। प्रारब्ध को हम जानते नहीं हैं और <laughs> कोसने लगते हैं खुद को ही, खुद के ही डिसीजन को, और फिर कहते हैं कि भगवान सब तू ही गलत करता है। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है। ब्लेसिंग है आपके लिए और साथ है blessing on a battle that can not be avoided. Number two and nine, two plus nine eleven हो सकता है। इलेवन नंबर भी आप बहुत देखते हो या ट्रिपल वन बहुत देखते हो, वन प्लस इलेवन ये भी हो सकता है। ट्रिपल वन बहुत देखते हो तो कुछ ना कुछ न्यू बिगनिंग आपकी लाइफ में तो ज़रूर है। अब ये न्यू बिगनिंग आपने कैसे लेकर आनी है ये आपको देखना होगा कि अब आप अपनी न्यू बिगनिंग अपनी लाइफ में किस तरह से लेकर आएंगे, और आप ला सकती हैं, किसी भी तरह की परेशानी नहीं है, क्योंकि आपका लव साइड, रिलेशनशिप साइड और career साइड सब कुछ अच्छा ही है। career के लिए स्पेशल नहीं कहा मैंने, लेकिन career में इसी के अंतर्गत आ जाता है, क्योंकि इमोशंस अगर आपके अच्छे हैं ना तो career आपका अच्छा ही चलेगा। इमोशन वाइज आप स्ट्रांग है तो career में भी आपको कोई कुछ नहीं कह सकता। लेकिन ये आया था कि कोई थ्री पर्सन हैं जो किंग लाइक हैं आपके जीवन में अभी तक। हो सकता है आपका spouse हो, आपके पिताजी हो और आपका बॉस हो, और मे बी डीएम भी हो सकते हैं। तो कोई थ्री पर्सन है, क्या वाकई ऐसा है? तो भगवान शिव के चरणों में गिर जाइए और कहिए कि हे ईश्वर, मुझे शक्ति दें कि मैं इस जीवन को और अच्छा सफल बना के वापस तुम्हारे द्वार तक आ सकूं। है कि नहीं? बिल्कुल सही। Thank you so much reading को और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। हेलो एंड welcome. आपने ये वाइट हकीक को चुना है, ये आपके लिए है क्यूटी क्यूटी स्टोन। अब ये क्यूटी क्यूटी स्टोन आपकी लाइफ में क्या क्यूट बातें लेकर आ रहा है, आपके लव साइड से या career साइड से? एंजल्स प्लीज़ बताएं। रेनबो कार्ड्स हैं, रेनबो कार्ड्स दिख रहे हैं ना, रेनबो रेनबो रेनबो, है ना? अच्छे लगते हैं मुझे भी, आपको भी अच्छे लग रहे होंगे। Thank you so much. <laughs> आपके लिए लव साइड में और career साइड में एक सेकेंड, एक कार्ड गिरा है अभी। यस, द लवर्स कार्ड गिरा है, लवर्स कार्ड गिरा है। तो thank you so much, thank you angels. Nine of wands and the first one is knight of swords, relationship, nine of wands and the lovers. हो सकता है कि आप एक दूसरे के लवर्स हो हाँ, ट्विन फ्लेम जर्नी में भी हो सकते हैं। एंजल्स प्लीज़ बताएं, क्या ये ट्विन फ्लेम जर्नी में है? ये तो आपको पता ही होगा। नहीं, मैं नहीं बता सकती। द मून बहुत इल्यूजन में है। Seven of pentacles, oh my god, lovers भी एंड द डेविल भी, स्ट्रेंथ भी और बहुत कुछ भी। हाँ, नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स, बहुत कुछ आपने देखा है अपनी लाइफ में, बहुत वेट किया है इस पर्सन का, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाई है। वो कहते हैं तुम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाओ, मैं अपनी निभाता हूँ। बहुत प्यार भी दिखाते हैं, लेकिन बहुत जगह ये कहते हैं कि यार मुझे नहीं समझ आ रहा, मुझे क्या करना है मुझे नहीं पता, मैं क्या करना चाहता हूँ मुझे नहीं पता, हाँ मुझे पैसे कमाने हैं, सब कुछ करना है, ये है वो है, ये चीज़ें इनके दिमाग में बहुत रहती हैं इस तरह की। द डेविल कार्ड ये शो करता है कि नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, प्यार तो है ही लेकिन नेगेटिविटी भी है। नेगेटिविटी भी शो करता है, ये एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर को भी शो करता है, ये कार्ड आपके ब्लैक मैजिक को भी शो करता है। नाइन ऑफ कप्स ये कह रहे हैं कि प्यार बरकरार है, बीच में कितने ही लोग आ जाएं लेकिन प्यार बरकरार है। एंजल्स प्लीज़ बताएं क्या इन दोनों का साथ रहेगा फिर आगे हमेशा जुड़ेंगे ये? ये FIRST WEEK इनका किस तरह से जाने वाला है, 2021 का दिसंबर का FIRST WEEK किस तरह से जाने वाला है? टू ऑफ वॉन्ड्स, हो हो, फोर ऑफ वॉन्ड्स, ए किंग ऑफ पेंटिकल्स। आपके पर्सन इस तरह से दिखाई दे रहे हैं कि आ, जो मैं कहूँगा वही करना होगा, वही करना चाहिए तुम्हें, क्योंकि मुझे सब पता है, सारी दुनिया मैंने देख रखी है, तुम्हें कुछ नहीं पता, इस तरह का कुछ बोलते हैं। टू ऑफ वॉन्ड्स आपको लगता है कि अभी बहुत दूर जाना है। फोर ऑफ वॉन्ड्स ये शो करता है कि आपको ये लगता है कि अगर इनसे शादी करनी है तो बहुत पापड़ बेलने पड़ेंगे और बहुत टाइम लग सकता है। कुछ ऐसा है जो कि आपको थका देता है, आपकी एनर्जी को एकदम ड्रेन कर देता है। और ये पर्सन डिगते नहीं है, मतलब ये कहते हैं कि हम्म, मैं अपनी बात से तो हिलने वाला नहीं हूँ, मेरे हिसाब से चलो ना, मैं स्मार्ट हूँ, हैंडसम हूँ, मैं हर तरह से स्मार्ट हूँ, मैं नॉलेजेबल हूँ, इतना विजडम मेरे पास है, मैंने दुनिया देख रखी है, तुम्हें क्या पता है। प्यार में थोड़ी सी नोक-झोंक दिखाई दे रही है, प्यार भी है। एट ऑफ वॉन्ड्स, आपका मन बार बार करता है चाहे तुम कितने भी सितम कर लो, मैं तुम्हारे पास ही आऊँगी या आऊँगा, कुछ ऐसा है। फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स ये कहते हैं कि वैसे ये भी एक रिलेशनशिप में एक सही जगह में काम करने के लिए तैयार हैं, यानी कि एक्शन लेने के लिए तैयार हैं। हो सकता है इनका भी कोई ऐसा कुछ, कुछ भारी कोई मेजर डिसीजन जिसे कहते हैं ना, वो लेना इनका अभी बाकी है और आपको भी कह रहे हैं, और आप, आपकी तरफ से ये लग रहा है कि हाँ मैं तो रेडी हूँ, बट तुम बोलो अपना, ठीक है। और इसी हिसाब से career में the empress, the empress card आप अपने आप में खुश हैं, अपने आप में बिल्कुल संतुष्ट हैं, कंटेंटेड है। और हो सकता है आप दोनों एक ही साथ जॉब करते हो, ये आपके बॉस हो, कुछ ऐसा हो सकता है। सेकंड पाइल आपको कितना मैच किया ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है ना। तो आप दोनों का मिलन तो संभव दिख रहा है और आप भी उतना ही चाह रहे हैं और वो भी चाह रहे हैं। एंजल्स प्लीज़ बताएं, क्या वाकई आगे इनके लिए लाइफ में अच्छा रहेगा? आ, किसी भी तरीके से, क्योंकि मैं नहीं जानती हूँ अभी आपकी क्या सिचुएशन है, शादी ही चाह रहे हैं या समथिंग कुछ और चाह रहे हैं, लिव इन में रहना चाह रहे हैं या कुछ और चाह रहे हैं। एनी वन कार्ड, ठीक है, इसे ले लेते हैं, ठीक है। The hierophant, third eye opening का साइन है, मतलब जब तक आप अपने दिल में झांकेंगे नहीं, इनर वर्क नहीं करेंगे, तब तक कुछ काम बनेगा नहीं। career साइड में देख लेते हैं अब आपका, ठीक है। तो आप, ये पिरामिड का साइन है, इजिप्टियन साइन है। अब देखिए ना, अब इस तरह से सोचिए समझिए इस फिगर को, ये एक ट्रायंगुलर फॉर्म है और थ्री डी वे में बना हुआ है और बहुत ही छोटा सा द्वार है और अंदर कुछ भी नहीं है, कोई लाइट नहीं है, कुछ नहीं है। जब तक आपकी इनर लाइट नहीं होगी ना, तब तक आप इस इजिप्ट के पिरामिड में नहीं जा सकते हैं, क्योंकि पिरामिड के अंदर पहले भी कभी कोई लाइट या रोशनी नहीं थी, कुछ भी चीज़ों को जलाया नहीं गया था और अब भी कोई लाइट नहीं है। तो जब तक आपकी अंदरूनी आंखें ओपन नहीं होंगी तब तक आप इसके अंदर नहीं जा सकते हैं, इसके अंदर की रोशनी को, इसके अंदर के चैम्बर्स को नहीं पहचान सकते हैं कि क्या चैम्बर्स हैं, क्यों बनाए गए हैं, क्या साइंस है, क्यों ये लैंग्वेज क्या लिखी हुई है। समटाइम वो ऐसी लैंग्वेज आती है, आर्टिस्टिकल लैंग्वेज है, कोई बर्ड बना है, कोई ट्री बना हुआ है, कुछ है। अब आपको उसको सीक्वेंस से समझना है, तब तक ही नहीं सम, समझ सकते जब तक आपकी इनर वॉइस को आप नहीं सुन पाते हैं। इस तरह की बात मुझे दिखाई दे रही है, ठीक है। तो आपको ध्यान देना होगा इन सब बातों का। तो रिलेशनशिप में तभी आगे बढ़ें जब आप पूरी तरीके से अवेकन हो जाएं। आपके लव साइड का तो हो गया, हो सकता है कुछ नेगेटिविटी भी है, बाकी सब कुछ अच्छा दिख रहा है। लव साइड में आपके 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 पार्टनर की तरफ से सब अच्छा दिख रहा है, बस आपको ही अपनी अंदरूनी आंखें देखनी है। आपका career के बारे में three of wands, the emperor and the seven of wands. Yes, red orange blue, ये कार्ड्स ये बताते हैं आपके कि अभी आपको बहुत दूर तक जाना है। एक अच्छी पोस्ट, हायर पोस्ट में पहुंचने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। यही मैं कह रही हूँ कि शायद आप, हो सकता है कि इन बॉस के अंडर में हों और ये कहते हैं कि हाँ, लव कनेक्शन भी है और बॉस वाला कनेक्शन भी है। प्रमोशन तभी मिलेगी जब मैं ये कहूँगा, जब मैं वो कहूँगा, जब तुम मेरी बात मानोगी, समथिंग कुछ इस तरह का दिख रहा है। तो आपकी जब तक थर्ड आई ओपन नहीं होगी तब तक आप इस प्रमोशन को नहीं पा सकते हैं। तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, अपने अंदर झांकिएगा और उसके बाद इस RELATIONSHIP में जाइएगा। इसीलिए हायरोफेंट का कार्ड का मैंने आपको उदाहरण दिया था। चलिए आपके लिए ब्लेसिंग्स क्या हैं ये देख लेते हैं। एंजल्स जो भी सेकंड पाइल में है, जिन्होंने ये वाइट क्यूटी स्टोन चुना है, इनके लिए क्या क्यूट ब्लेसिंग है। Number 19, a blessing on your creativity and a blessing on your health. देखिए हेल्थ की तो ज़रूरत सबको ही है। आपने अपनी हेल्थ सोच सोच के अगर ख़राब कर ली है तो ऐसा ना करें, अपनी हेल्थ को बड़े प्यार से देखें, संभालें, अपनी क्रिएटिविटी पर भी ध्यान दें और आगे बढ़ते रहें। एंजल्स आपको क्या कह रहे हैं, एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, इनके लिए किस तरह की गाइडेंस है, एंजलिक गाइडेंस किस प्रकार की आ रही है। Only one card please. Faith, humanity and benevolence. Stay calm and trust the good in yourself. आपके अंदर क्या अच्छाई है, क्या सच्चाई है, इसको पहचानने की देर है आपको, ये चीज़ आपको करनी चाहिए। See the light in the world, अपने दुनिया में रोशनी को देखने की ज़रूरत है कि आपको एग्जैक्टली आपको क्या चाहिए, क्या करना चाहिए, ये चीज़ देखनी है। मेरे कहने का मतलब है लव साइड में और career साइड में दोनों ही RELATIONSHIP को आपने बहुत ही अपनी तीखी नज़रों से पहचान कर आगे बढ़ना है और उसके लिए, अ, एंजल्स आपको पूरी तरह से साथ दे रहे हैं। हार्ट चक्र पे ध्यान दीजिए और बहुत ही अच्छी तरीके से अपनी क्रिएटिविटी पर ध्यान दीजिए और हेल्थ पर ध्यान दीजिए। Thank you so much और आगे बढ़ते रहिए और मुझे बताइए कि सेकंड पाइल आपको रेजोनेट किया कि नहीं किया। Thank you so much. Hello, hi, Namaste. Love Infinite channel में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है और आपने चुना है ये third crystal white selenite raw form में। चलिए अब आपका देखते हैं कि लव लाइफ या RELATIONSHIP में किस तरह की बन रही है या नहीं बन रही है और आगे आपको क्या करना चाहिए और career साइड में क्या है। इस वीक दिसंबर 2021 का लास्ट ईयर है और FIRST WEEK में आपका किस तरह से जाने वाला है जिन्होंने भी इसको चुना है। शाइनी शाइनी स्टोन। तो हम देख लेते हैं आपके मन की इच्छा, आपके इमोशंस कहाँ तक बढ़े हैं आगे। टू ऑफ वांड्स, बहुत दूर आपको जाना है, आपको लगता है मैं कहीं अंदर हूँ, बंद हूँ, बहुत आगे मुझे बढ़ना है लेकिन कोई मुझे बढ़ने नहीं दे रहा। इस तरह की फीलिंग्स आपको आ रही हैं। सारी दुनिया आपको घूमना है, कुछ ट्रैवल आपको करना है और अ, सालों साल अंदर ही अंदर रहकर आपको लग रहा है कि क्या अब आगे ऐसा पॉसिबल है।
RELATIONSHIP में भी कुछ ऐसा ही फील हो रहा है। बहुत अपने लिए आपके अंदर क्रिएटिविटी बहुत है, कुछ आर्टिस्टिक वर्क है, कुछ हीलिंग वर्क भी आप अच्छी तरह से जानती हैं, आ, या जस्ट अभी सीखने लगी हैं, कुछ ऐसा लग रहा है आपको। आ, ऐसा लग रहा है मुझे कि आप कुछ हीलिंग वर्क सीखने लगे हैं, कुछ नया करने लगे हैं, क्रिएटिव, क्रिएटिवनेस आपके अंदर है। काफ़ी टाइम से अपने लिए सोचा है, कुछ कार्ड्स गिरे हैं वो ले लेने ज़रूरी हैं, आगे आपकी लव लाइफ के लिए काम आने ज़रूरी हैं। हाँ जी, ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए। Five of wands, four of pentacles. बहुत आपने पैसे की, अ, बचत भी करनी सीख ली है या की है आपने अपने ही काम के लिए, और बहुत सारा टैलेंट आपके अंदर है। आप सोचते हैं कि इस वे जाऊं, उस वे जाऊं, क्या करूं क्या ना करूं, बहुत ज़्यादा कुछ सोचने का ही ज़्यादा आ रहा है। थ्री ऑफ कप्स, अब आप अपनी लाइफ को थोड़ा एंजॉय करना चाहते हैं, जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, बंधन, इन सबसे थोड़ा बाहर निकलना चाहते हैं कि बहुत हो गया, अब मुझे अपने लिए जीना है, कुछ समथिंग ऐसा ही है। चैरियट कार्ड, लेकिन कहीं ना कहीं आप फंस जाती हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी और RELATIONSHIP के चक्कर में। एम्परर कार्ड, आपका पर्सन हो सकता है जस्ट किंग लाइक हो कि मैंने जो कह दिया वही करना है, ये करना है, वो करना है, तो इस वजह से आपका फोर ऑफ कप्स फिर से आपको ये लगता है कि सब कुछ खाली है, मेरे पास जो है वो है, लेकिन मुझे ये नहीं चाहिए, कुछ ऐसा मन में आ रहा है। ओह, bottom of the deck, the lovers, क्या नहीं चाहिए आपको RELATIONSHIP में, कुछ तो है। Bottom of the deck lovers को यहाँ रख देते हैं, ठीक है। थर्ड पाइल जिन्होंने चुना है, एंजल्स प्लीज़ बताएँ RELATIONSHIP में कहाँ स्टक फील कर रही हैं, क्या इनके लव लाइफ, क्या इनका RELATIONSHIP अभी जो करंट RELATIONSHIP है वो ठीक नहीं है या किसी और कोई, हम्म, आपके लिए तो भर भर की, आ, ये आ रहे हैं। टू ऑफ सॉर्ड्स, हम्म, जो करंट, ओह, जो करंट RELATIONSHIP, मुझे ऐसा दिख रहा है कि आप मैरिड हैं और अब तक, तभी मैंने ये कहा था फर्स्ट में, अंदर ही अंदर रह के कई सालों से बंद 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 बहुत कुछ करना चाहते हैं, अपनी क्रिएटिविटी दिखाना चाहते हैं, लेकिन, आ, जिनके साथ आप मैरिड हैं वो कहते हैं कि क्या कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खिला रहा हूँ, मैं पिला रहा हूँ, आराम से रहो, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नया दिखाने की ज़रूरत नहीं है, और किसको दिखाना है, क्यों दिखाना है, मैं सब जानता हूँ। कुछ ऐसा बंदिशें वाला कार्ड्स हैं। एट ऑफ सॉर्ड्स है, नहीं समझ में आ रहा, बहुत बंधन है, बहुत नेगेटिविटी है, बहुत उलझन है। अगेन देखिए, crow crow crows crows crows, या ये, ये नेगेटिविटी के साइन है सारे।
स्वॉर्ड्स ही स्वॉर्ड्स हैं, फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स। आपको लग रहा है मुझे इस शादीशुदा ज़िंदगी से मैं तंग आ गई हूँ। माय गॉड, सच में ऐसा है तो मुझे बताइएगा। पर्सनल रीडिंग आप ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया हुआ है, वहाँ पर फ़ी पे करके स्क्रीनशॉट भेज कर आप मुझसे एक घंटे का टाइम ले सकते हैं। करंट मैरिड लाइफ बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट लग रही है, टू मच डिफ़िकल्ट लग रही है आपको। हम्म, इससे बाहर भाग जाना चाहती हैं आप बस। नाइट ऑफ पेंटिकल्स। आपकी मुलाकात किसी से हुई है जो द लवर्स हैं, ये मैंने इसलिए अलग से रखा क्योंकि बॉटम ऑफ द डेक में था और मैंने कहा इसको अलग रखती हूँ क्योंकि यहाँ कोई और है और ये करंट सिचुएशन आपकी अच्छी नहीं है। आपके अंदर जो भ्रम है, नेगेटिविटी है, तकलीफ़ है, पेन है, स्टकनेस है, ग्रीफ है, मैं खुद कुछ क्यों नहीं कर पाई अब तक, वो वाली चीज़ है, वो दबी हुई है और आप बस उठ जाना चाहती हैं। आपको कोई पर्सन हो सकता है सोशल मीडिया से मिले हों और ये, ये इस तरह से हैं कि आओ मेरे पीछे आओ, जस्ट फॉलो मी, मुझे फॉलो करो। वो कह नहीं रहे हैं लेकिन आप उनके पीछे जा रही हैं। कुछ जैसे कि ना किसी ने हिप्नोटाइज कर दिया हो आपको। ओह माय गॉड, बहुत सारे कार्ड्स आए हैं आपके। एंजल्स प्लीज़ बताएँ, क्या इनका ये रिलेशनशिप आगे जो ये लवर्स कार्ड का है, ये लवर्स कार्ड वाटर साइन भी है, इमोशंस से भी रिलेटेड है, सजिटेरियस का भी साइन है, बहुत सारी बातें हैं। क्या ये रिलेशनशिप जो न्यू रिलेशनशिप है ये इनका आगे अच्छा बढ़ेगा? और क्या आगे मैं फिर करियर का बताऊंगी आपको। Five of cups, six of cups, <laughs> अच्छा ही होगा। अब ओ देखो, अब इसमें सब कप्स ही कप्स हैं। ये जो न्यू रिलेशनशिप आपकी दिख रही है ये बहुत अच्छी जाने वाली है आपके साथ। थोड़ा बहुत आपको लग सकता है कि हाँ मैंने बहुत कुछ खो लिया, ये मैंने पहले क्यों नहीं किया, समथिंग ऐसा भी लग सकता है। देखिए यहाँ पर ये खुद से ही इस कप को यहाँ पर भंवर में गिरा रही हैं और परेशान है, नहीं समझ में आ रहा है क्या करें, जबकि, जबकि एक कप में तो सब कुछ ट्रेजर भरा हुआ है, ये ट्रेजर ही ट्रेजर है, भरा हुआ है, लेकिन ये देख नहीं पा रही हैं कि मेरे उनको उस चीज़ को देख रही हैं कि जो खो गया, जो टाइम चला गया, जो जैसे कहते हैं ना यंग टाइम चला गया, वो, वो क्रेजीनेस, वो प्यार, वो ताकत, वो शक्ति चली गई, उस चीज़ को देख रही हैं, जो है उसको नहीं देख रही हैं आप, ऐसा दिख रहा है। लेकिन सिक्स ऑफ कप्स, ये रिलेशनशिप अच्छा रहेगा कि नहीं उसके लिए सवाल निकाले दें। ये रिलेशनशिप बहुत प्यारा बना रहेगा आपका। सोल कनेक्शन है, बहुत ही प्यारा सोल कनेक्शन है, Soulmate कनेक्शन भी हो सकता है। टेन ऑफ कप्स दिख रहा है, प्यार, शादी, बच्चे, new town, new home, new journey, कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। इस RELATIONSHIP में आप बहुत आगे जाने वाली हैं। RELATIONSHIP, ये जो लव RELATIONSHIP आपका बन रहा है, this will be wonderful. Angels please बताएँ आप इनको क्या गाइडेंस देंगे, क्या इनको इस RELATIONSHIP, जो करंट RELATIONSHIP है उससे निकलकर अब वाकई कोई डिसीजन ले लेना चाहिए कि नहीं? Only one card. Kuthumi, clock of wisdom, your you already know the answer you seek, trust what you know. <laughs> आप अच्छी तरह से जानते हैं आपको क्या करना है। लो मैंने क्या बताना है, कार्ड्स नहीं बता दिया कि घूम फिर के आप वहीं आ रही हैं। आपको सब पता है कि आपको एग्जैक्टली करना क्या है, आपको किसी और से पूछने की ज़रूरत नहीं है, आपका आंसर आपके ही अंदर है। लेकिन फिर भी आपको किसी, अम, वैलिडेशन या, अ, Confirmation की ज़रूरत है तो आप ASTROLOGY से या ट्विन, ये TAROT reading से आप जान सकते हैं कि एग्जैक्टली आपको क्या करना है, है कि नहीं? तो आप ज़रूर आइएगा, मैं सही मायने में बड़ी बिल्कुल सही तरीके से डिसीजन दूंगी ताकि आपकी लाइफ और career दोनों ही अच्छे से चलता रहे। आपके career के लिए तो मैंने एंजल्स माफ़ करें, आपका career किस तरह से रहने वाला है, अगर आप career वाइज भी चल रही हैं, देख रही हैं तो यहाँ रख देते हैं, ब्लेसिंग भी देखेंगे। एंजल्स आपको तो दे ही रहे हैं blessings. Career wise the fool, एक ही कार्ड ले लेते हैं, एक फूल कार्ड ही अपने आप में संपूर्ण है क्योंकि ये कह रहा है कि इनके पास है हम्म, पर्पल कलर का स्टोन जो कि नीलम को भी रिप्रेजेंट करता है, ब्लू सफ़ायर को रिप्रेजेंट करता है, नीली को रिप्रेजेंट करता है। मतलब कि आपके लाइफ में रुकावटें बहुत हैं, तकलीफ़ें हैं, इस वजह से आपने इस स्टोन को पकड़ा हुआ है, या फिर ये कह सकते हैं कि आपने ईश्वर का सहारा ले रखा है, लेकिन ईश्वर यही कह रहे हैं कि मेरा सहारा तो ले रखा है लेकिन थोड़ा आंखें खोल के भी चलो, मैंने तुम्हें आंखें भी दी हैं, मैंने तुम्हें बुद्धि भी दी है, मैंने तुम्हें शरीर दिया है, यूं ही मत चलो, आगे बढ़ो सब कुछ देखते भालते हुए कि मेरे लिए आगे क्या सही रहेगा, मेरे RELATIONSHIP, मेरा career के लिए क्या सही रहेगा। तो ये career के लिए ये कार्ड आया है द फूल कार्ड, यानी कि डोंट बी फूल, बट ईश्वर की शरण में आते हुए अपने सही समझ के साथ सही डिसीजन लें, ठीक है। और एंजल्स आपको कह रहे हैं कि आपके अंदर बहुत ही भरपूर विजडम भरा हुआ है, उस विजडम मतलब थर्ड आई को ओपन करने की ज़रूरत है। और असल में आप जानते हैं कि आपको क्या करना है, और जिस करंट सिचुएशन में या मैरिड लाइफ में आप स्टक फील कर रहे हैं वहाँ से बाहर निकलने की ज़रूरत है।
Hmm. Blessing cards for this week. Two cards only. Thank you, angels. Number 31 and number 35. 3 3. Now, blessing of forgiveness. अब आपकी लाइफ में जो भी जो भी करंट सिचुएशन या मैरिड लाइफ के बारे में है, उसके लिए ही ब्लेसिंग आ गई है कि ठीक है, आप माफ़ करो, आगे बढ़ते रहो। प्लस अपने आप को भी माफ़ करो, क्योंकि इतनी नेगेटिविटी हमेशा नहीं झेली जा सकती ना। एक तो आप मिरर के आगे बैठे हैं और ऊपर से आंखों में पट्टी है, क्या दिखेगा? कुछ भी नहीं। आप अपनी सोल को नहीं पहचान पा रहे। अब सोल के अंदर झांकना है, ये पट्टी हटानी पड़ेगी। यही चीज़ है, अपने विजडम को लाना होगा। This all shows that. Number thirty five, a blessing to bring clarity. अपनी लाइफ में बिल्कुल पूरी तरीके से क्लैरिटी लाने की ज़रूरत है। ये पर्पल कलर भी ये सहस्त्रार चक्र को रिप्रेजेंट करता है। बटरफ्लाइज हैं, ग्रीन कलर्स हैं, क्रिस्टल्स हैं, ट्रीज हैं, ये सब कुछ ये शो करता है कि आपकी लाइफ में न्यू बिगिनिंग है। जस्ट आपको पहचानने की देर है कि एग्जैक्टली मुझे क्या करना चाहिए। इंसान कर्म के माध्यम से ही आगे कुछ नया कर सकता है, जैसा करेंगे वैसा ही भरेंगे। यहाँ पर ये एक लेडी का जो आयरन हैंड है, ये शो कर रहा है कि आपने अपने बहुत सारी तकलीफ़ों से जीवन को गुजारा है, सब कुछ खुद ही किया है, सेल्फ मेड, शादी भी हुई है बट सारे काम आपने किए हैं, सारे काम आपने किए हैं, सारी जिम्मेदारियां आपने निभाई हैं, कुछ ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है। और लेकिन आपकी लाइफ में द लवर्स कार्ड जो आ रहा है, यानी कि एक लवर की एंट्री हो चुकी है, जिससे आप डिलेमा में हैं कि आगे इनके साथ मुझे जाना चाहिए कि नहीं, लेकिन कार्ड्स तो यही कह रहे हैं कि इनके साथ बहुत अच्छा है। रेनबो कलर्स हैं, रेनबो कप्स हैं, एक beautiful soulmate life, loving life दिखाई दे रही है। So thank you so much for being with me. <laughs> मेरे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है और वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। मुझे बताइएगा कि आपको कौन सा नंबर वन, टू और थ्री कौन सा पाइल रेजोनेट किया कि नहीं। Thank you so much. आपका जीवन इस हफ्ते क्या अगले हफ्ते भी हमेशा बहुत अच्छा रहे, उसके अगले हफ्ते भी अच्छा रहे। नए साल में आपको नए जीवन की खुशियाँ और सुख और समृद्धि मिलती रहे। धन्यवाद। आपका जीवन शुभ हो। धन्यवाद।